Welcome to news Baba YouTube channel. यहाँ दोस्तों आज हम बात करने वाले UP police computer operator S I S I clerk और Accountant के बारे में। दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए इसके एग्जाम के लिए द internet के 60 क्वेश्चन लेकर आऊँ। दोस्तों आज हम इनको देखेंगे। इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और पहली बार वीडियो पर विजिट किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लें। उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको गवर्नमेंट रिलेटेड पीडीएफ नोटिस आपको प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन, इंटरनेट पर किए जाने वाले कार्य को कहते हैं सर्फिंग, गैम्बलिंग ए और बी दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। जो उसका सही आंसर है surfing. Next question, question number two, email address में से पहले वाले नाम को क्या कहते हैं? दोस्तों डोमेन, यूज़र आईडी, रेंज उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बी यूज़र आईडी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही वेबसाइट है W W dot Rediff dot com, W W dot slash Rediff dot com या फिर सी या फिर डी। तो उसका सही ऑप्शन है option number A. Next question है, ईमेल भेजने के लिए आपके पास होना चाहिए ईमेल प्राप्त करने वाले email address, email connection, modem व टेलीफोन या उपरोक्त सभी। दोस्तों ईमेल भेजने के लिए हमारे पास उपरोक्त सभी चीज़ होनी चाहिए। Next question, W W W dot पर प्राप्त डॉक्यूमेंट को क्या कहेंगे? Rediff dot com, Lycos dot com, Node या स्पाइडर। तो उसका सही ऑप्शन है स्पाइडर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मुफ्त ईमेल कौन सी वेबसाइट उपलब्ध करती है? A Rediff dot com, Lycos dot com, ई पत्र या उपरोक्त सभी। दोस्तों इसका सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है search engine, web browser, database या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number B browser program. Next question चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर विभिन्न वेबसाइटों पर जाकर उनकी सेवाएं ली जाती है ब्राउजर प्रोग्राम की मदद से, टेलनेट की मदद से, डाटाबेस की मदद से या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number A browser program की मदद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट का पर्याय है cyber space, gopher space, world wide web या फिर इंट्रानेट। दोस्तों इसका सही ऑप्शन है वर्ल्ड वाइड वेब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क का मुख्य उद्देश्य है ए संचार, बी संसाधन भागीदारी, सी विश्वसनीयता और डी उपरोक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से इंटरनेट की सुविधा नहीं है, टेम्पलेट, डाटाबेस, ऑनलाइन संचार या फिर टेलनेट। तो उसका सही ऑप्शन है टेम्पलेट। एक बिल्डिंग के भीतर नेटवर्क के लिए उपयुक्त होता है लैन, वैन, ए और बी दोनों या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है लैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर किसी वेबसाइट को ढूँढने के लिए प्रयोग कर सकते हैं डाटाबेस को, सर्च इंजन का, ब्राउज़र का या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है सर्च इंजन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट के लिए डायल अप कनेक्शन बना जा सकता है माई डॉक्यूमेंट से, एक्सप्लोरर से, माई कंप्यूटर से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number C, my computer से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब को लिखा जा सकता है नोट पैड पर, वर्ड पैड पर, एम एस वर्ड पर या उपरोक्त में से सभी, यानी उपरोक्त सभी से। तो उसका सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वेब पेज को इंटरनेट पर प्रस्तुत करने के लिए आवश्यक है web server, web browser, internet connection, उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर है उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल है online communication, offline communication, A और बी दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number A, online communication. Next question है, किसी वेब पेज के एड्रेस के बाद होता है वेब पेज का नाम, होस्ट सर्वर का एड्रेस, ए और बी दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number B, host server का एड्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट से जुड़े कंप्यूटर को पता देने वाली प्रणाली है E N S, D N S, R N S, E N S. तो उसका सही ऑप्शन है option number B, D N S. Internet पर उपलब्ध सुविधाएं हैं F T P, email, e commerce, all of above. इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल के प्रथम भाग में होता है भेजने वाले का एड्रेस, पाने वाले का एड्रेस, ईमेल विषय, उपयुक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल प्रारूप के किस भाग में वास्तविक संदेश लिखा जाता है? ए तृतीय भाग, द्वितीय भाग, ए और बी दोनों या डी इनमें दोनों में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, तृतीय भाग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से वेब ब्राउज़र है ए विनबैन, एक्सप्लोरर, नेटस्केप, उपयुक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से वेब प्रोग्रामिंग से रिलेटेड लैंग्वेज है Java, S S P, H T M L, उपयुक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन है option number C, H T M L. Next question है, सॉफ्टवेयर प्लग इन के लिए सर्वप्रथम ब्राउज़र है Internet Explorer, Netscape Navigator, Opera, इनमें से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number B, Netscape Navigator. Next question है, सर्च इंजन है Yahoo dot com, Khoj dot com, AltaVista dot com, उपयुक्त सभी। दोस्तों उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट लिखने का सही तरीका है W W dot slash dot Yahoo dot com, W W dot Yahoo dot com या फिर W W slash dot Yahoo dot com, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी। कंप्यूटर पर इंटरनेट पर किसी दूसरे व्यक्ति से बात करना कहलाता है चैटिंग, ई कॉमर्स, सर्च करना या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number A, chatting. Next question है, शेयरवेयर है मुफ्त में उपलब्ध सॉफ्टवेयर, प्रयोग के लिए रजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर जो ट्रायल पीरियड के लिए उपलब्ध हो, ए और बी दोनों या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, प्रयोग के लिए रजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर जो ट्रायल पीरियड के लिए उपलब्ध हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट का स्वामी है I T F, N S F, A और बी दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number D. Next question है, वेबसाइट को नेविगेट करने के लिए यूज़र को डैश में प्रवेश करना होता है, U R L, W W W, P P P, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है option number A, U R L. Next question है, इनमें निम्न में से कौन सा सर्च इंजन है? गूगल, अल्टाविस्टा, याहू, उपरोक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन है option number D. Next question है, इंटरनेट पर किसी दूसरे के मेल बॉक्स में संदेश भेजना डैश कहलाता है, e business, e letter, cyber mail या फिर ईमेल। तो उसका सही ऑप्शन है option number D. Next question है, निम्न में से कौन एक प्रकार का प्रोटोकॉल है? A S C L L, RAM, D B A, D C P I P. तो उसका सही ऑप्शन है option number D, T C P I P. Next question है, विशेष सूचना से संबंधित परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रयोग आता है वेब इंजन, खोज सेवाएं, सर्च इंजन, खोज मोटर्स। तो सबसे ऑप्शन है सी, सर्च इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वेब सर्वर इंजन का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है? डोमेन, गूगल, याहू या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, गूगल के लिए। ईमेल भेजने के लिए आपको उसका ईमेल एड्रेस जानना आवश्यक है।
कॉम डैश प्रकार की व्यवस्था वेबसाइट को सूचित करता है। वाणिज्य, जटिल, कंपनी, उपरोक्त में कोई नहीं। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, कॉमर्स यानी वाणिज्य। आईएसपी का मतलब है यानी फुल फॉर्म है internet service provider. Dash program है जो वेब रिसोर्सेस के लिए प्रवेश मार्ग प्रदान करते हैं। ब्राउजर्स, सर्च इंजन, प्रोग्राम्स, उपरोक्त सभी। तो उसका सही ऑप्शन ब्राउजर्स। विश्व भर में कौन से वेब सर्च इंजन प्रयोग किया जाता है? डोमेन, गूगल, टॉगल, उपरोक्त में से कोई नहीं। बी ऑप्शन सही है, गूगल। इंटरनेट पर किसी विशिष्ट विषय पर चर्चा को डैश कहा जाता है। समाचार, समाचार समूह, वेरोनिका, टेलनेट। तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, समाचार समूह। यूआरएल का पूर्ण रूप है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। तो उसका सही ऑप्शन है option number B, uniform resource locator. Dash ऐसे विषय प्रोग्राम है जिनको जावा में लिखा गया है। जावा प्रोग्राम, एपलेट, प्रोजेक्ट्स या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है option number B, applets. F T P का मतलब है यानी इसकी फुल फॉर्म है field transfer project. Next question है, इंटरनेट से आशय है। इंटरनेट निजी इंटरनेट नेटवर्क के अंतर्गत स्थित client server computing network. Web page को किसका उपयोग करके ढूंढते हैं? Uniform resource locator. दोस्तों अब मैं इनके जो है आंसर आंसर आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि इंटरनेट से बहुत सारे क्वेश्चंस है और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो जितने हो सके मैं आप लोगों को कराना चाहता हूं, जिससे कि आपको एग्ज़ाम में ज़्यादा आपको हेल्प हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैकेट के आईपी एड्रेस का पता चलता है तो राउटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से बिल्डिंग में नेटवर्किंग हेतु क्या उपयुक्त है? लैन, लोकल एरिया नेटवर्क। ज़्यादातर घरेलू कंप्यूटर्स पर इंटरनेट से कनेक्ट होने हेतु उपयोग होने वाली डिवाइस है मॉडेम। बिजनेस संस्था द्वारा संचालित कंप्यूटर निम्न का उपयोग करते हैं। इसका ऑप्शन है डोमेन, कॉम डोमेन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोल प्रोटोकॉल का अर्थ है संचार नियमों का सेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्रोटोकॉल का उदाहरण नहीं है? S T M P. Next question है, प्रोटोकॉल के उदाहरण में अंत में पी का अर्थ है, तो उसका सही ऑप्शन है प्रोटोकॉल। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो जो पी बना हुआ है लास्ट में, इन सभी का अर्थ है लास्ट में जो पी है प्रोटोकॉल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एचटीटीपी का अर्थ है तो उसका सही ऑप्शन है hypertext transfer protocol. Next question है एचटीटीपी किसके द्वारा उपयोग किया जाता है? तो W W W. Web server तथा ब्राउज़र को कौन बताता है कि क्या करना है? तो उसका सही ऑप्शन है option number D H T T P. जब आप यू आर एल एंटर करते हैं तो वेब सर्वर को H T T P command भेजी जाती है कि कौन सा वेब पेज एक्सेस करना है, इसका सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एच टी टी पी है एक स्टेटलेस प्रोग्राम प्रोटोकॉल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifteen, web browser किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? तो उसका ऑप्शन है H T T P. Next question है, वर्तमान में आईपी एड्रेस का आकार कितने बिट का होता है? तो नंबर एक ऑप्शन है चार बाइट का। पंद्रह इंटरनेट निम्न का उपयोग करता है पैकेट स्विचिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट के प्रारंभिक विकास को किसने सपोर्ट किया था? तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए अर्पानेट। तो उसका फाइव क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू को निम्न को मानक एक्सप्रेस प्रदान करता है। तो उसका सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, Gopher, Telnet, F T P. Next question है, वेरोनिका का पूर्ण रूप है very easy rodent oriented netwide inbox to computer achieved. तो वेब सर्विस का अर्थ है उपयुक्त सभी, वेब पर स्थित एप्लीकेशन के मध्य सूचना शेयर करना, यूटिलिटी कंप्यूटिंग का उपयोग, एप्लीकेशन आपस में संपर्क स्थापित कर सकते हैं। तो उपयुक्त सभी वेब सर्विसेज का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 को डब्ल्यू थ्री भी कहते हैं, क्या ये सही है? जी दोस्तों हाँ सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इसका उपयोग कर ईमेल भेज सकते हैं, जीमेल, याहू, रेडिफमेल, उपरोक्त सभी। इसका सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी। इंटरनेट पर मेल द्वारा उपयुक्त किए जाने वाला प्रोटोकॉल है। दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है, प्लीज़ आप सभी इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश सबसे अधिक विस्तृत नेटवर्क है, ए इंटरनेट, दूसरा इंटरनेट, सी लैन और डी वैन। तो उसका सही ऑप्शन है इंटरनेट। इंटरनेट सबसे अधिक विस्तृत नेटवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोम क्या है? दोस्तों इसका भी ऑप्शन आप लोगों को दिए हुए icon, file manager, browser, internet. आपको कमेंट बॉक्स में मुझे इसका सही आंसर बताना है और मैं आपका वेट करूंगा, प्लीज़ आप सभी इसका आंसर ज़रूर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू डब्ल्यू का जनक किसे कहा जाता है? जी दोस्तों प्लीज़ आप इसका भी आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मुझे आप लोगों से उम्मीद है आप इन तीनों क्वेश्चनों का आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में दोगे और आप सभी को इनका आंसर ज़रूर पता होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोडेम क्या है? जहाँ दोस्तों इसका सही ऑप्शन है मॉड्यूलेटर, डिमोडुलेटर। यहाँ दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेल भेजने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? रिसीपन एड्रेस की, इंटरनेट कनेक्टिविटी, फैक्स एड्रेस की, इनमें से कोई नहीं। जी दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number B, internet connectivity की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र है? तो उसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, फायरफॉक्स। जहाँ दोस्तों आज हमने लगभग साठ से सत्तर क्वेश्चंस किए हैं और तीन क्वेश्चनों का मैंने आप लोगों से आंसर पूछा है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर भी कीजिए। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में नोटिफिकेशन के लिए जो है बेल आइकन को जरूर दबा ले और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले। तो मिलते हैं कोई अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।